Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं principle of inheritance and variation के NEET previous years question last thirty three years के। इस चैप्टर के अंदर टोटल 188 क्वेश्चन है। इससे पहले वाले पार्ट में हम टोटल 90 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने पहले वाला पार्ट नहीं देखा तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का link मिल जाएगा, वहाँ पे अदर चैप्टर भी मिल जाएंगे, आप चेक कर सकते हो। अगर आपको Biology या फिर Chemistry की कंप्लीट नोट्स चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज ये चैप्टर जो हमारा इस वीडियो के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, सभी 188 क्वेश्चन। हम 91 क्वेश्चन से स्टार्ट करें। टॉपिक है पॉलीजेनिक inheritance. तो यहाँ पर जो ये 91 क्वेश्चन है वो आ चुका है आपका NEET 2018 में क्वेश्चन आ चुका है। क्वेश्चन नंबर है which of the following characteristics represent inheritance of blood group in human. यानी जो ह्यूमन का ब्लड ग्रुप होता है वहाँ पे कौन से कैरेक्टर्स जो होते हैं वो रिप्रेजेंट हो सकते हैं, dominance, codominance, multiple allelism, incomplete dominance या फिर पॉलीजेनिक inheritance. तो सबसे बात पहले बात करें तो यहाँ पे डोमिनेंस शो हो सकता है। मतलब क्या है कि अगर ए या फिर स्मॉल आई वाला अगर आता है तो यहाँ पे केवल ए ब्लड ग्रुप आता है, तो यानी यहाँ पे डोमिनेंस शो हो रहा है। पहली सेकंड चीज़ को डोमिनेंस भी यहाँ पे शो होता है। अगर ए और बी दोनों साथ में आते हैं तो अपने जो है वो अलग फिनोटाइप करेक्टर दिखाते हैं ए बी ब्लड ग्रुप, तो यहाँ पे को डोमिनेंस भी देखने को मिलता है। इसके अलावा मल्टीपल एलिलिज्म तो होता ही है ए बी एंड आई, तो यहाँ पे थ्री एलील्स होती है ए बी आई, तो यहाँ पे मल्टीपल एलील्स भी है। यहाँ पे इनकम्प्लीट डोमिनेंस नहीं होता, ना ही ये पॉलीजेनिक inheritance का कोई एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड जो है वो शो होते हैं। तो हम देख लेते हैं ऐसा कोई ऑप्शन जो है वो हमारा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 92 देख लेते हैं। Inheritance of skin colour in human is an example of. जो ह्यूमंस के अंदर स्किन कलर होता है वो किस चीज़ का एग्जांपल है? Point mutation, polygenic inheritance, codominance या फिर क्रोमोसोमल एब्रीवेशन। तो ये जो एग्जांपल है वो किसका है? पॉलीजेनिक inheritance का है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 93 देख लेते हैं। How many different kind of gametes will be produced by a plant having the genotype capital A capital A capital B small b and capital C capital C. तो यहाँ पे हमसे पूछा है कितने टाइप के गेमीट्स बनेंगे, 2, 3, 4 या फिर 9 टाइप के। सिंपल है, गेमीट्स का फॉर्मूला होता है 2 की पावर एन। सिंपल याद रखना, 2 की पावर एन। अब एन का मतलब होता है हेट्रोगेमेट, जहाँ पे जितने भी हेट्रोगेमेट्स है, ओके, जो हेट्रोजाइगस कंडीशन के अंदर प्रेजेंट है यहाँ पर, उसकी पावर। तो यहाँ पे देखिए ये टोटल 3 है, capital A capital A capital A small b और कैपिटल सी स्मॉल सी। तो यहाँ पे हेट्रोजाइगस कंडीशन में कितना है, केवल 1 है। तो यहाँ पे एन की पावर आ जाएगी 1, यानी 2 की पावर 1। तो यहाँ पे जो 2 की पावर 1 लगाते हैं तो कितने मिलते हैं, 2 मिलते हैं। अब कौन कौन से गेमेट मिलेंगे, यहाँ पे हमें मिलेंगे ए कैपिटल बी और कैपिटल सी, और एक मिलेगा कैपिटल ए स्मॉल बी और कैपिटल सी। तो ये 2 टाइप के हमें केवल गेमेट मिलेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा 2 गेमेट्स। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 94 है। Which one of the following is an example of polygenic inheritance. Polygenic inheritance का बताना है, skin colour in human, flower colour in Mirabilis jalapa, production of male honeybee या फिर पॉड शेप। तो अभी हम पढ़ के आए थे इसका ऑपोजिट, तो स्किन कलर जो है वो पॉलीजेनिक inheritance का एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर 94 का आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए।
ओके, नेक्स्ट हमसे क्वेश्चन नंबर 95 पूछा गया, on selfing a plant of N one generation with genotype capital A capital B, sorry capital A capital A capital B small B capital C capital C, the genotypic ratio in F two generation will be. यहाँ पे पूछा है एफ टू जनरेशन के अंदर जीनोटाइप कैसे आएगा। सिंपल है, थ्री रेशियो वन आएगा, वन रेशियो वन आएगा, नाइन थ्री थ्री वन आएगा, या फिर आपका twenty seven nine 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 three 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 one आएगा। एक्चुअल में यहाँ पे ये जो क्वेश्चन में जीनोटाइप लिखा गया है ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, क्योंकि यहाँ पर जो एक्चुअल में मैंने तीन जगह क्वेश्चन देखा है, आप अदर बुक्स में भी देख सकते हो, अदर आप ऑनलाइन भी देख सकते हो। यहाँ पे जीनोटाइप नहीं, यहाँ पे फिनोटाइप रेशियो पूछा है। पहली बात तो ये चीज़ आप याद रखना, क्या पूछा है, फिनोटाइप रेशियो पूछा है, जीनोटाइप नहीं पूछा गया। अब यहाँ पर फिनोटाइपिक रेशियो क्या आएगा, तो सिंपल सा देखिए, यहाँ पर जो गेमीट कितने बनेंगे, केवल टू गेमीट बनेंगे। कौन कौन से, A B C and A B C. अब यहाँ पर गेमीट अगर टू बनेंगे तो यहाँ पर जो हमारा रेशियो आएगा वो एक तरह से मोनो हाइब्रिड का रेशियो आएगा। तो यहाँ पर जो हमें फिनोटाइप मिलेगा वो मोनो हाइब्रिड वाला मिलेगा, तो हमारे यहाँ पे जो आंसर आएगा वो आएगा three ratio one. Okay, next हम क्वेश्चन नंबर 96 देख लेते हैं। In human being multiple genes are involve in the inheritance. Multiple gene यानी पॉलीजेनिक inheritance किसमें आएगा, sickle cell, skin colour, colour blindness, phenylketonuria. हमारा आंसर आ जाएगा option B skin colour. Okay, next हमारा क्वेश्चन नंबर 97 है, how many different type of genetically different gametes will be produced by heterozygous plant having the genotype capital A capital A capital B small B capital C small C. तो यहाँ पे हमसे पूछा है कितने डिफरेंट टाइप के गेमीट्स बन सकते हैं, सिक्स, नाइन, टू या फिर, तो यहाँ पे हेट्रोजाइगस कितने हैं, टू है, तो टू की पावर टू कर देते हैं तो हमारे पास आ जाएगा फोर। तो यहाँ पे फोर डिफरेंट टाइप के गेमीट्स हमें देखने को मिल जाएंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 98 देख लेते हैं। The polygenic gene show, polygenic gene show क्या करते हैं, different karyotype, different genotype, different phenotype या फिर नन ऑफ द अबव। तो वो डिफरेंट फिनोटाइप दिखाते हैं, जैसे स्किन कलर के अंदर हमें अलग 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 टाइप के स्किन कलर मिलते हैं, यानी फिनोटाइप डिफरेंट टाइप के मिलते हैं। नेक्स्ट है question number 99, a polygenic inheritance in human being is. तो पॉलीजेनिक inheritance जो ह्यूमन बींग्स के अंदर वो किसका एग्जांपल है, skin colour, phenylketonuria, colour blindness, sickle cell anaemia, तो वो क्या है, स्किन कलर है। ओके, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट प्लियोट्रोपी के बारे में, और क्वेश्चन नंबर है हंड्रेड। यहाँ पे मैच द कॉलम हमसे क्वेश्चन पूछा गया है हंड्रेड के अंदर। यहाँ पे क्या match the term in column one and their description in column two and choose the correct option. तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए डोमिनेंस, कोडोमिनेंस, प्लियोट्रोपी और पॉलीजेनिक बताना है हमें। सबसे पहले अगर बात करें हम डोमिनेंस की, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अगर इन्हें हेट्रोजाइगस ऑर्गेनिज्म के अंदर only one allele express itself, अगर हेट्रोजाइगस कंडीशन है उसमें एक एलील अपने आप को एक्सप्रेस करा रही है तो इसका मतलब क्या है, वो डोमिनेंस है। अगर यहाँ पे in heterozygous condition organism both allele express themselves, तो यहाँ पे फुल्ली जो है वो क्या है, को डोमिनेंस है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि यहाँ पर जो है वो प्लियोट्रॉपी क्या होगा। अगर यहाँ पर एक सिंगल जीन जो है वो बहुत सारे करेक्टर को इन्फ्लुएंस कर रहा है तो यहाँ पर क्या हो रहा है, वो प्लियोट्रॉपी है। और अगर बहुत सारे जीन्स केवल एक सिंगल करेक्टर को कर रहे हैं तो वो पॉलीजेनिक है। तो हम देख लेते हैं ए जो है वो हमारा सेकंड के साथ जाना चाहिए, ओके, और बी जो है वो हमारा थर्ड के साथ जाना चाहिए। ए हमारा जाना चाहिए किसके साथ में, सेकंड के साथ में, बी हमारा थर्ड के साथ में, सी जो जा रहा है वो हमारा जा रहा है किसके साथ में, फोर्थ के साथ में, और डी जो जा रहा है वो फर्स्ट के साथ में। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन डी। और ये NEET 2016 फेज वन का क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 101 देख लेते हैं। ए प्लियोट्रोपिक जीन, प्लियोट्रोपिक जीन क्या करेगा? Control a trait only in combination with other gene, control multiple trait in individual, is expressed only in primitive plant, is a gene involve during Pliocene. तो सिंपल है, यहाँ पे प्लियोट्रोपिक हमसे पूछा गया है, तो प्लियोट्रोपिक क्या करता है, control multiple trait in an individual, यानी एक साथ में बहुत सारे करेक्टर को कंट्रोल कर सकता है, तो वो होता है सिंगल जीन। तो वो काम करता है कौन, प्लियोट्रोपिक जीन। ओके, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 102 की। क्वेश्चन नंबर 102 है, which of the following is an example of pleiotropy. Pleiotropy का एग्जांपल बताना है, haemophilia, thalassaemia, sickle cell anaemia या फिर कलर ब्लाइंडनेस। तो प्लियोट्रोपी का जो एग्जांपल है वो है sickle cell anaemia. Okay, next हम क्वेश्चन नंबर 103 देख लेते हैं। When a single gene influence more than one trait it is called. अगर एक सिंगल जीन जो वो बहुत सारे ट्रेट्स को इन्फ्लुएंस कर रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, स्यूडो डोमिनेंस, प्लियोट्रोपी, एपिस्टेसिस या फिर नन ऑफ द, तो उसको बोलेंगे हम प्लियोट्रोपी। ओके, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो सेक्स डिटर्मिनेशन से है। यहाँ पे पूछा गया सेक्स डिटर्मिनेशन में question number 104, select the incorrect statement. हमसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है। Humans male have more have one of their sex chromosome much shorter than the other. Male fruit fly is heterogametic. In male grasshopper 50% of the sperm have no sex chromosome, और in domestic fowl sex of progeny depend on the type of the sperm rather than the egg. Domestic fowl जो होते हैं, ओके, जो तो वहाँ पे जो एग्स वगैरह देते हैं उनकी जो प्रोजेनी है वो डिपेंड स्पर्म पे नहीं होती है, एग्स पे होती है। यहाँ पे बोला गया depend on the type of sperm rather than the egg. जी नहीं, ये उल्टा लिखा गया। यहाँ पे जो डिपेंड होता है वो एग पे होता है, क्योंकि एग जो होते हैं वो अलग टाइप के होते हैं। वहाँ पर, वहाँ पे जो क्रोमोसोम होते हैं वो हेट्रोजाइगस कंडीशन पे होते हैं, बट स्पर्म जो होते हैं वो होमोजाइगस कंडीशन पे होते हैं। तो यहाँ पर ये जो चीज़ लिखी गई है गलत लिखी गई है, तो हमारा आंसर आ जाएगा option D. Next question number 105 देख लेते हैं। Which of the following pair is wrongly match. यहाँ पे रॉन्गली मैच कौन सा है? सिंपल है, starch synthesis in pea, multiple allelism, ABO blood group, codominance, XO type of sex determination, grasshopper and T H Morgan linkage. तो हमसे पूछा गया कि इनकरेक्ट कौन सा है, तो सिंपल है स्टार्च सिंथेसिस इन पी जो वो मल्टीपल का नहीं है, वो इनकम्प्लीट डोमिनेंस का एग्जाम्पल है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 106 है, which one of the following condition of the zygotic cell would lead to the birth of a normal human female child. यहाँ पे हमसे पूछा गया कि कौन सी जाइगोटिक कंडीशन होगी तो जहाँ पे जो है वो फीमेल चाइल्ड का बर्थ हो सकता है। Two X chromosome, only one Y chromosome, only one X chromosome, one X and one Y chromosome. तो यहाँ पे जाइगोटिक के अंदर में बताया कि नॉर्मल ह्यूमन फीमेल चाइल्ड जो है वो उसका बर्थ कब हो सकता है। तो सिंपल समझिए, टू एक्स क्रोमोसोम होंगे तो वहाँ पे हो जाएगा।
नेक्स्ट है question number 107, in Drosophila the sex is determined by. तो ड्रोसोफिला के अंदर बताना है कि सेक्स कैसे डिटरमाइन होता है। The ratio of the number of X chromosome to the set of autosome, X and Y chromosome, the ratio of pair of X chromosome to the pair of autosome, या फिर whether the egg is fertilised और डेवलप और पार्थेनोजेनी। तो सिंपल है, यहाँ पे कैसे होता है, the ratio of the pair of X chromosome to the pair of the autosome. यहाँ पे रेशियो देखा जाता है एक्स क्रोमोसोम का ऑटोसोम के साथ में पेयर कितना हो रहा है, उस हिसाब से ड्रोसोफिला का सेक्स डिटरमाइन किया जाता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है question number 108, the number of Barr bodies in X X X X female is. तो यहाँ पे हमारे पास फोर एक्स दिए गए और हमसे पूछा गया बार बॉडीज़ कितनी होगी। बार बॉडीज़ कितनी होती है, नंबर ऑफ बार बॉडीज़ अगर निकालना हो तो total X chromosome minus one कर दीजिए। तो यहाँ पे फोर एक्स क्रोमोसोम है, इसमें से माइनस वन कर दीजिए तो हमारे पास आंसर आएगा थ्री। तो हमारे पास टोटल बार बॉडीज़ है थ्री। अगर यहाँ पे ट्रिपल एक्स होता तो यहाँ पे बार बॉडीज हो जाती टू, थ्री माइनस वन करते थे तो टू आ जाता। और अगर हमसे नॉर्मल फीमेल के अंदर पूछा जाता है तो वहाँ पे केवल एक्स एक्स होते हैं तो टू माइनस वन, तो वहाँ पे बार बॉडी होती है केवल वन, ये याद रखना। Okay, next question number 109 है, the male X X and female X Y sometimes occur due to the. कभी कभी क्या होता है कि मेल जो है वो एक्स एक्स हो जाता है, फीमेल एक्स वाई हो जाता है, क्यों होता है? डिलीटेशन से या फिर transfer of segments in X and Y chromosome, aneuploidy या फिर हार्मोनल इम्बेलेंस। तो सिंपल है, यहाँ पर क्या हो सकता है, कई बार ट्रांसफर ऑफ सेगमेंट जो है एक्स एंड वाई में कुछ ट्रांसफर हो सकता है, उस वजह से ऐसी चीज़ें देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट है the probability of four son to a couple is. एक सन, एक जो पेरेंट्स है उनको फोर सन्स चाहिए तो वहाँ पे कितनी प्रोबेबिलिटी होती है, तो फोर में से जो है वो वन सन निकल के आ सकता है। ओके, तो फोर अगर है तो वहाँ पे वन सन आएगा, तो टोटल में फोर सन्स चाहिए तो वहाँ पे कितना आएगा, one by four, one by eight, one by sixteen या फिर वन बाई थर्टी टू, तो यहाँ पे आएगा वन बाई सिक्सटीन अगर उन्हें फोर चाहिए तो आंसर आ जाएगा एक्स वन जीरो जी को सी ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन नंबर 111 है, genetic identity of a human male is determined by. Genetic identity human male की कैसे होगी, sex chromosome, cell organelle, autosome या फिर न्यूक्लियोसोम। तो सिंपल है, सेक्स क्रोमोसोम बताएगा genetic identity human male determine वहाँ से होगा, सेक्स क्रोमोसोम से। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 112 है, when an animal has both the character of male and female it is called. अगर कोई एनिमल के अंदर दोनों करेक्टर आ रहे हैं मेल और फीमेल के तो उसको क्या बोलेंगे, super female, super male, intersex या फिर गाइनेड्रोमॉर्फो। तो यहाँ पे देखिए उसको बोलते हैं गाइनेडो मतलब गाइनो मतलब फीमेल, एंड्रो मतलब मेल, मॉर्फो मतलब एक जैसे करेक्टर आ रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं गाइनेड्रोमॉर्फ। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 113, mister Kapoor has B B autosomal gene pair and D alleles sex linked, what shall be the proportion of B D in the sperm. तो यहाँ पे पूछा गया zero, one by two, one by four या फिर वन बाई एट।
तो यहाँ पे बोला गया कि उनके ऑटोसोम जो है वो तो कैपिटल बी भी कैपिटल बी है और जो एलील सेक्स लिंक्ड है वो है स्मॉल डी। तो यहाँ पे पूछा गया कि कैपिटल बी और स्मॉल डी जो है वो प्रपोर्शन किस रेशियो के अंदर आ सकता है। तो सिंपल सा यहाँ पे जो आंसर आएगा वो आएगा आपका ऑप्शन सी वन बाय फोर। आप निकाल के देख सकते हो यहाँ पे जो गेमेट्स आएंगे बी और डी, तो यहाँ पे ये जो ऑप्शन है आप इसको करके देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको मिलेगा वन बाय फोर। नेक्स्ट है sex is determine in human being. Sex जो है वो ह्यूमन बीइंग में कैसे डिटरमाइन होता है? By the ovum at the time of fertilization, forty day after fertilization या seven to eight week when the genital differentiation in fetus. तो यहाँ पे at the time of fertilization जो है वो सेक्स डिटरमाइन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन वन फाइव है, a normal green male maize is crossed with albino female, the progeny in albino because. यहाँ पे पूछा गया कि एक नॉर्मल ग्रीन मेल मेज है और वहाँ पे एक एल्बिनो फीमेल है, तो प्रोजनी जो वो एल्बिनो हो रही है क्यों? Trait for albino is dominate, the albino have the biochemical to destroy plastid different from the green male, plastid are inherited from female parent and green plastid of male must have mutated. Simple है, देखिए जो आपके प्लास्टिड वगैरह होते हैं ओके, वो साइटोप्लाज्मिक inheritance बोला जाता है और साइटोप्लाज्मिक जो inheritance होता है वो जनरली फीमेल से होता है, ह्यूमन के अंदर भी ऐसा ही होता है। यहाँ पे जो प्लास्टिड है अगर वो इनहेरिटेड फीमेल से हुए उस वजह से वो वाइट कलर का आ रहा है, एल्बिनो आ रहा है, तो हमारा आंसर आ जाएगा option C. Okay, next question number one one six है, a family of five daughter only is expected sixth issue, the chance of being a son is. Son होने के चांस कितनी है? Zero, twenty five percent, fifty percent और हंड्रेड परसेंट। तो एक्स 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 वाई अगर हम क्रॉस करवाएं तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट चांस होते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं वन वन सेवन म्यूटेशन से। One of the parent of a cross has a mutation in its mitochondria. In that cross, that parent is taken as a male. During segregation of F2 progeny, that mutate is found in. तो यहाँ पे बोला गया है कि एक पेरेंट जो है उसके माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर म्यूटेशन हो चुका है, तो एफ टू प्रोजेनी के अंदर वो म्यूटेशन पाने के कितने परसेंट चांस है? One third, none of the progeny, all of the progeny, fifth progeny. तो सिंपल बताया है कि वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर है, तो माइटोकॉन्ड्रिया साइटोप्लाज्मिक inheritance होता है और साइटोप्लाज्मिक inheritance फीमेल से होता है। बट यहाँ पे बोला गया कि वो जो पेरेंट है वो मेल है, अगर वो मेल है तो वहाँ पे साइटोप्लाज्मिक inheritance होगा ही नहीं, तो आंसर आ जाएगा नन ऑफ द प्रोजेनी। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं one one eight, the most striking example of point mutation is found in the disease. Point mutation का एग्जाम्पल बताना है, Down syndrome, sickle cell anaemia, thalassaemia, night blindness. तो सिकल सेल एनीमिया क्या है? पॉइंट म्यूटेशन जो है उसका एग्जाम्पल है। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं जेनेटिक डिसऑर्डर। जेनेटिक डिसऑर्डर में हमें बताना है सेलेक्ट द करेक्ट मैच, हमें करेक्ट मैच बताना है। यहाँ पे लिखा गया है हीमोफीलिया जो है वो वाई लिंक्ड है, फिनाइल कीटोनुरिया बोला गया है ऑटोसोमल डोमिनेंट ट्रेट है, जो कि ये भी गलत है, हीमोफीलिया एक्स लिंक्ड होती है और ये ऑटोसोमल रिसेसिव होता है।
ओके, नेक्स्ट हम सी ऑप्शन देख लेते हैं। सिकल सेल एनीमिया बोला गया है ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट है, और थैलेसीमिया बोला है एक्स लिंक्ड है। थैलेसीमिया एक्स लिंक्ड नहीं होता है, ऑटोसोमल होता है, और सिकल सेल एनीमिया जो ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट होता है ये बिल्कुल सही है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 120 है, What is the genetic disorder in which an individual has overall masculine development, gynecomastia and is sterile? Down syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndrome या फिर एडवर्ड सिंड्रोम। NEET 2019 आंसर आ जाएगा हमारा क्लिनफेल्टर सिंड्रोम के अंदर ये सब कुछ हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 121। 121 के अंदर पूछा गया a woman has an X linked condition on one of her X chromosome, this chromosome can be inherited by. यहाँ पे पूछा गया है कि एक एक्स लिंक्ड कंडीशन के ऊपर उनके पास कोई चीज़ें हैं, तो यहाँ पे ये जो एक्स क्रोमोसोम है वो कहाँ पे इनहेरिटेड हो सकता है, only daughter, only son, only grandchildren या फिर बोथ सन एंड डॉटर। तो ये दोनों के पास जा सकता है, सन के पास भी और डॉटर के पास भी। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमसे क्वेश्चन नंबर है 11122। यहाँ पे पूछा गया thalassemia and sickle cell anaemia are cause due to a problem in a globulin molecule synthesis. यानी थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया जो होते हैं वो ग्लोबुलिन मॉलिक्यूल के अंदर अगर वहाँ पे कुछ चेंज आ रहा है उसकी वजह से जो हो सकती है disease. Select the correct option. यहाँ पे हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है कि बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट इनके लिए कौन सी लिखी गई है। Both are due to quantitative defect in a globulin chain synthesis. Thalassemia is due to the less synthesis of globulin molecule. Sickle cell anemia is due to a quantitative problem of the globulin molecule, और both are due to the qualitative defect in the globulin. तो सिंपल समझिए, जो थैलेसीमिया होता है वो होता है हमारा कितना क्वांटिटेटिव, और जो सिकल सेल एनीमिया होता है वो क्या होता है क्वालिटेटिव होता है। ओके, तो यहाँ पे लिखा है बोथ क्वांटिटेटिव वो तो गलत है, सिकल सेल एनीमिया क्वांटिटेटिव वो गलत है, बोथ क्वालिटेटिव वो भी गलत है, थैलेसीमिया लेस सिंथेसिस होती है बोली ये बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पे क्वांटिटी चेंज होती है तो ये क्वांटिटेटिव है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन नंबर 123 है, a disease caused by an autosomal primary non disjunction is. यहाँ पे पूछा गया कि ऑटोसोमल डिजीज है और प्राइमरी नॉन डिसजंक्शन है, Klinefelter, Turner, sickle cell anaemia फिर डाउन सिंड्रोम। तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा डाउन सिंड्रोम, जहाँ पे 21 जो क्रोमोसोम होता है उसमें ट्राइसोमी आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 124 है, if a colour blind man marries a woman who is homozygous for normal colour vision the probability of their son being colour blind. तो यहाँ पे पूछा गया कि एक्स वाई है, ये एक्स सी है और यहाँ पे एक्स एक्स बिल्कुल नॉर्मल है, तो पूछा गया कि उसके जो सन है वो कलर ब्लाइंड कितने होंगे। तो यहाँ पे ये एक्स वाई एक्स वाई आएगा तो बिल्कुल नॉर्मल होंगे, 0% चांस है वहाँ पे जो सन है वो कलर ब्लाइंड होंगे। डॉटर जो है वो ज़रूर कैरियर हो सकती है दोनों की दोनों, बट यहाँ पर जो सन है वो जीरो होंगे। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 125 है, pick out the correct statement. हमें यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। Haemophilia is a sex linked recessive disease, Down syndrome is due to aneuploidy.
Phenylketonuria is an autosomal recessive gene disorder, sickle cell anaemia is an X linked recessive gene disorder. ये एक्स लिंक नहीं होता, ऑटोसोम होता है। बाकी जो ऊपर थ्री लिखी है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो आंसर आ जाएगा option B, first second and third are बिल्कुल करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है one two six, which of the following is most appropriately describe the haemophilia. तो यहाँ पे पूछा गया कि हीमोफीलिया को मोस्टली अच्छे से कौन डिस्क्राइब कर पा रहा है, chromosomal dominant gene disorder, recessive gene disorder या एक्स लिंक्ड रिसेसिव जीन ऑर्डर। तो हीमोफीलिया को बेस्ट डिस्क्राइब किया जा रहा है कि एक्स लिंक्ड होती है और रिसेसिव जीन डिसऑर्डर होता है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर वन टू सेवन देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा गया है a colour blind man marries a woman with normal sight who has no history of colour blindness in her family. What is the probability of their grandson being color blind? यहाँ पे पूछा गया कि कलर ब्लाइंड जो है वो मेन है, तो सिंपल समझिए एक्स ओके सी और वाई, और यहाँ पे जो फीमेल है वो बिल्कुल नॉर्मल है। तो यहाँ पे होगा क्या, यहाँ पे जो डॉटर है वो क्या आ जाएगी, दोनों की दोनों कैरियर आ जाएगी। यहाँ पे क्या आ जाएगी, दोनों की दोनों डॉटर जो है वो कैरियर आ जाएगी। तो अब हम मानते हैं इनसे हमसे पूछा गया ग्रैंड सन क्या होगा, तो डॉटर जो है वो क्या आ जाएगी, कैरियर आ जाएगी। ओके, तो अब मान लेते हैं कि वो नॉर्मल के साथ में जो शादी करती है, तो यहाँ पे हमारा जो सन सन को बताना है, ग्रैंड सन को बताना है। तो यहाँ पे होगा क्या, एक्स सी वाई और एक्स। तो यहाँ पे जो सन है, जो ग्रैंड सन है वो फिफ्टी परसेंट जो है उनमें प्रोबेबिलिटी है कि वो कलर ब्लाइंड हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो आएगा option C, zero point five. Okay, question number one twenty eight है, in the following human pedigree the filed symbol represent the affected individual, identify the type of given pedigree. Pedigree बताना हमें, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड ये फोर्थ जनरेशन है और ये मैं पेडिग्री चार्ट दिया हुआ है। तो सिंपल देखिए, सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये एक्स लिंक्ड है या नहीं है। तो यहाँ पे देखिए अगर मेल जो है वो अफेक्टेड है, तो यहाँ पर सिंपल है, मेल अगर अफेक्टेड है तो यहाँ पर जो है वो नेक्स्ट जो सन है वो अफेक्टेड नहीं होनी चाहिए। अगर सन अफेक्टेड है इसका मतलब वो एक्स लिंक्ड तो बिल्कुल भी नहीं है। अगर एक्स लिंक्ड होता तो मेल से जो केवल डॉटर अफेक्ट हो सकती थी और फीमेल से जो है वो नॉर्मली मेल हो सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सन, सन फादर से सन अफेक्टेड है तो एक्स लिंक तो नहीं है ये। ओके, तो हम सिंपल ये कह सकते हैं कि एक्स लिंक तो बिल्कुल भी नहीं है, चाहे वो डोमिनेंट हो चाहे वो रिसेसिव हो। तब अब हमें बताना है कि ऑटोसोमल डोमिनेंट है या रिसेसिव है। अगर यहाँ पर जो पेरेंट्स है वो अनअफेक्टेड है और यहाँ पे देखिए जो चिल्ड्रन है वो अफेक्टेड है, इसका मतलब है ये रिसेसिव है। ये क्या चीज़ है, रिसेसिव है। अगर यहाँ पे पेरेंट्स जो है वो अनअफेक्टेड रहते हैं और चिल्ड्रन के अंदर अफेक्ट आता है तो हम रिसेसिव होगा ऑटोसोमल के अंदर। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑटोसोमल रिसेसिव। तो आंसर आ गया option A. Next question number one twenty nine है, an abnormal human baby with triple X X chromosome was born due to. यहाँ पे एक बोला गया है कि ट्रिपल एक्स एक्स क्रोमोसोम जो वो कैसे बोर्न हो सकता है। Fusion of two ova and one sperm, fusion of two sperm and one ova, formation of abnormal sperm in the father, formation of abnormal ova in the mother.
सबसे पहले fusion of two ova and one sperm अगर हो जाएंगे तो वो डिप्लॉइड नहीं ट्रिप्लॉइड हो जाएगा। अगर ऐसे ही टू स्पर्म वन ओवा हो गए तो टोटल थ्री गेमिट हो गए तो वो ट्रिप्लॉइड हो जाएंगे, जो कि बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। तो ये चीज़ें तो बिल्कुल नहीं होगी क्योंकि हमें केवल सेक्स क्रोमोसोम में ट्रिपल एक्स है, बाकी तो ह्यूमन जो होगा वो नॉर्मल तो डिप्लॉइड ही होगा। ओके, अब कंडीशन आती है formation of abnormal sperm in the father. अगर एबनॉर्मल स्पर्म का फॉर्मेशन होता है तो इसका मतलब वो एक्स वाई जो है वो स्पर्म बन रही है। तो यहाँ पे अगर एक्स एक्स वाई कंडीशन होती तो हमारा ये आंसर आ जाता है कि यहाँ पर भी जो ओवा है उससे एक्स आया है और एबनॉर्मल स्पर्म आ गए एक्स वाई, इसलिए ये कंडीशन आ गई। बट अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे हो गया फॉर्मेशन ऑफ अगर एबनॉर्मल ओवा बनेंगे तो वहाँ पे एक्स एक्स कंडीशन आएगी, और अगर मान लो एक्स वाला जो है वो क्रोम स्पर्म वाला आ जाता है तो यहाँ पे ट्रिपल एक्स की कंडीशन आ जाती है, तो इसलिए आंसर आएगा हमारा option D. Okay, next question number 130 है, a man whose father was colour blind. एक मैन है जिसके फादर कलर ब्लाइंड है, तो इससे हमें कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो एक्स लिंक्ड है। तो यहाँ पे जो ये जो मैन है वो नॉर्मल है। मैरिज ए वुमेन, एक मेरी कहता है who had a colour blind mother, तो उसकी मदर कलर ब्लाइंड नहीं थी, यानी जो ये फीमेल है वो क्या होगी फिर तो कैरियर होनी होनी है, और नॉर्मल फादर थे उसके। What percentage of the male children of the couple will be colour blind, तो मेल चिल्ड्रन जो वो कलर ब्लाइंड कितने हो सकते हैं, तो ऐसी कंडीशन के अंदर होगा क्या, X Y X X C है, तो यहाँ पे देखिए एक्स वाई और सी आ जाएगा और एक्स वाई, तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट जो है वो क्या होंगे कलर ब्लाइंड होंगे, तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो आएगा option C. Next question number one three one देख लेते हैं। A human female with Turner syndrome, a human female Turner syndrome में क्या हुआ, has 45 chromosome with XO, has one additional X chromosome, exhibit male character, is able to produce children with the normal husband. तो यहाँ पे 45 क्रोमोसोम होते हैं विद एक्सओ टर्नर सिंड्रोम के अंदर। नेक्स्ट है question number 132, select the incorrect statement with the regard to haemophilia. Incorrect statement बता, इट इज ए डोमिनेट, ये तो होता ही नहीं है, ये पहले इनकरेक्ट है। हीमोफीलिया रिसेसिव होती है, डोमिनेट नहीं होती है कभी भी। ओके, अदर ऑप्शन देख लेते हैं इसके क्या लिखा हुआ है। A single protein involve in the clotting of blood is affected, ये बिल्कुल करेक्ट है। सेक्स लिंक्ड डिजीज होती है और रिसेसिव डिजीज होती है, भी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है question number 133, if the both parents are carrier for thalassaemia which is an autosomal recessive disease order, what are the chances of a present result in affected child. Thalassaemia है, ऑटोसोमल है, अगर ऑटोसोमल है और दोनों कैरियर है तो कैरियर में हम क्या लेंगे कि हम मान लेके चल रहे हैं कि यहाँ पे हेट्रोजाइगस कंडीशन है, तो हमने हेट्रोजाइगस कंडीशन ले ली है, दोनों कैरियर है। ओके, और what are the chances of pregnancy, तो अब हम जब हेट्रोजाइगस दोनों लेंगे तो हमारे पास वही आएगा जो मोनोहाइब्रिड वाला आता है। अब मोनोहाइब्रिड में जब प्योर रिसेसिव होगा, प्योर रिसेसिव होगा, ऑटोसोमल रिसेसिव प्योर होगा, तो हमें जो वो चांस मिलेगा अफेक्टेड चिल्ड्रन का। तो ये हमें 4 में से केवल 1 मिल रहा है, यानी 25% चांस है। तो 133 जो है उसका आंसर आ जाएगा option A.
नेक्स्ट है question number 134, which one is the incorrect statement with regard to the importance of pedigree analysis. Incorrect बताना है। It confirms that DNA is the carrier of the genetic information. It helps to understand whether the trait is question is dominant or recessive. It confirms that the trait is linked to one of the autosome, और it helps to trace the inheritance of specific trait. तो सबसे पहले हम ट्रेस कर सकते हैं inheritance, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। It confirm that the DNA is link to the one of the autosome, ये भी ऑटोसोम भी हमें पता चल सकता है कि ऑटोसोम है या सेक्स लिंक्ड है, और हमें ये भी पता चल सकता है कि वो डोमिनेंट है या रिसेसिव है। बट कहीं से कहीं तक पेडिग्री एनालिसिस ये नहीं कहता कि डीएनए ही जो है वो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को आगे पहुंचाता है, ये कहीं से कहीं तक नहीं लिखा गया पेडिग्री एनालिसिस के लिए। सिंपल है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, ये इनकरेक्ट है। 135 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। Down syndrome in human is due to, Down syndrome क्यों होता है? 3 X chromosome, 3 copies of chromosome 21, monosomy या फिर 2 वाई क्रोमोसोम। तो सिंपल है, 3 कॉपीज ऑफ 21 क्रोमोसोम की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 136, a normal vision man whose father was colour blind. तो नॉर्मल विजन है, उसके फादर कलर ब्लाइंड थे, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, वो अब नॉर्मल है बिल्कुल। आगे लिखा गया है marriage a women whose father was also colour blind. अब वहाँ पे अगर उसके फादर कलर ब्लाइंड है तो वो दो कंडीशन हो सकती है, एक तो वो नॉर्मल हो सकती है और या फिर वो एक्स एक्स सी हो सकती है, वो कैरियर भी हो सकती है और वो नॉर्मल भी हो सकती है। They have their first child as a daughter, पहली चाइल्ड जो वो डॉटर होती है। What are the chances that this child would be colour blind, इसके कलर ब्लाइंड होने के चांसेस कितने हैं? तो सिंपल है, ये डॉटर जो है वो कैरियर हो सकती है बट कलर ब्लाइंड कभी भी नहीं होगी, चाहे इस कंडीशन में भी ले आइए चाहे इस कंडीशन में भी ले आते हैं। यहाँ पे 0% चांस है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 137 है, represent here is the inheritance pattern of certain type of the trait in human, which one of the following condition could be example of pattern. Phenylketonuria, sickle cell anaemia, haemophilia, thalassaemia. तो ये फीमेल से सन में जा रहे हैं और मेल से जो वो डॉटर में जा रहे हैं, तो ऐसा जो वो केवल सेक्स लिंक्ड में हो सकता है, यानी एक्स लिंक्ड कंडीशन के अंदर हो सकता है कि जो मेल में है वो डॉटर में जा रहे हैं, जो फीमेल से वो सन के अंदर जा रहे हैं। तो phenylketonuria, sickle cell anaemia, haemophilia, तो यहाँ पे केवल एक्स लिंक्ड वाला केवल एक ही है, वो हीमोफीलिया, तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, बाकी तो सारे ऑटोसोमल है। क्वेश्चन नंबर 138 देख लेते हैं। Which one of the following condition correctly describe the manner of determine in the sex, correctly describe कौन सा कर रखा है? Homozygous sex chromosome determine the female sex in birds, XO type of sex chromosome determine the male sex in the grasshopper, XO condition in human are found in Turner syndrome determine the female sex, and homozygous sex chromosome produce male in Drosophila. Simple है, सबसे पहले तो homozygous sex chromosome produce in male से मैं ये नहीं बताता है। नेक्स्ट है यहाँ पे बोला गया XO condition in human are found in Turner syndrome determine the female sex. Female sex इससे डिटरमाइन नहीं होता, वो तो एक डिसऑर्डर हो जाता है, chromosomal disorder. XO type of sex chromosome determine male sex chromosome, ये बिल्कुल करेक्ट है। तो 138 का जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन बी, तो हमारा आंसर आ गया ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 139 देख लेते हैं।
Which one of the following symbol and its represent use in human pedigree is correct. बिल्कुल सिंबल कौन सा करेक्ट है? यहाँ पे बोला गया mating between relatives unaffected male unaffected female, यहाँ पे बोला गया मेल अफेक्टेड, तो सिंपल ये मेल का नहीं है, ये फीमेल का नहीं है, ये फीमेल का और ये मेल का, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, ये बिल्कुल सही बताया गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 140, यहाँ पे पेडिग्री एक चार्ट दिया गया है। Study the pedigree chart of standard family given below in the conclusion with the drawn. यहाँ पे ये चार्ट दिया गया। The female parent is heterozygous, the parent could not have had a normal daughter for is this character, the trait under study not be color blindness and the male parent is homozygous dominant. सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो है वो मेल के अंदर करेक्टर है, तो मेल के अंदर करेक्टर जो वो डॉटर के पास भी पहुँचे हैं और यहाँ पर सन के पास भी पहुँचे हैं। ये कंडीशन कब हो सकती है? सिंपल सा हमें ये बताना है कि ये कंडीशन कब हो सकती है। तो सिंपल सा समझिए, यहाँ पर अगर फीमेल जो वो हेट्रोजाइगस है, अगर यहाँ पर एक्स, ओके, और हम ले रहे हैं यहाँ पर एक्स वाई और एक्स एक्स, तो यहाँ पर अगर ये कंडीशन आ रही है तो ये एक्स एक्स और एक्स एक्स ये कंडीशन हो सकती है। तो यहाँ पर अगर फीमेल जो वो हेट्रोजाइगस है यानी वो अफेक्टेड है, तो यहाँ पर हमारे पास जो है वो ऐसी कंडीशन हमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे आएगा सिंपल सा क्या, the parent could not have a normal daughter for this daughter, the trait under study could not be colour blindness, the female parent is heterozygous. तो आंसर आ जाएगा 140 का ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 141 देख लेते हैं। Select the incorrect statement from the following. तो हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे बतानी है। Galactosemia is an inborn error of metabolism. Small population size result in random genetic defect. Baldness is a sex limited trait और linkage in accession to the principle of independent assortment heredity. याद रखना हेयर से जो रिलेटेड होता है वो सेक्स लिंक्ड नहीं होता, वो सेक्स इन्फ्लुएंस्ड होता है। याद रखना सेक्स इन्फ्लुएंस जो होता है वो हेयर से रिलेटेड होता है, हेयर ग्रोथ, चाहे वो आपके फेशियल हेयर हो, मस्टेच हो, ओके, चाहे वो बाल्डनेस वगैरह हो, तो वो सेक्स इन्फ्लुएंस्ड होता है और ये ऑटोसोम होता है। ये भी याद रखना, सेक्स लिमिटेड और सेक्स इन्फ्लुएंस दोनों ही ऑटोसोम होते हैं, ओके। और जो हेयर से रिलेटेड होगा वो सेक्स इन्फ्लुएंस होगा, तो बाल्डनेस जो वो सेक्स इन्फ्लुएंस होता है, सेक्स लिमिटेड नहीं होता है, तो इनकरेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा सिकल सेल एनीमिया पूछा गया। सिकल सेल एनीमिया क्या है? Caused by substitution of valine by glutamic acid in the beta globin chain of hemoglobin, caused by change in the single base pair of DNA, characterized by elongated sickle cell like RBC with the nucleus and autosomal link dominant trait. Autosomal नहीं होता, लिंक डोमिनेंट नहीं होता, और यहाँ पे न्यूक्लियस नहीं होता, न्यूक्लियस तो उसके अंदर होता नहीं है आरबीसी के अंदर। Cause by substitution of valine, ये उल्टा होता है, ग्लूमेटिक जो है वो वेलिन से एक्सचेंज होता है, तो यहाँ पे cause by a change in single base pair of DNA होता है, ये बिल्कुल करेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 143 देख लेते हैं। 143 में यहाँ पे पेडिग्री एनालिसिस दिया गया है।
और हमसे पूछा गया study the pedigree chart given below, what does it show, ये क्या चीज़ शो कर रहा है। Inheritance of a condition like phenylketonuria is an autosomal recessive trait. The pedigree chart is wrong as it not possible inheritance of a recessive sex linked disease like hemophilia, या फिर inheritance of a sex linked inborn error of the metabolism like phenylketonuria. तो सिंपल सा है, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है कि अगर हम देखें तो यहाँ पर जो ऐसा सेक्स लिंक तो हमें कहीं दिखाई नहीं दे रहा है कि यहाँ पे देखिए कोई मदर फादर है उससे जो आगे चिल्ड्रन में चल रहा है, तो यहाँ पर भी देखिए म-, जो आपके पेरेंट्स है वो बिल्कुल अनअफेक्टेड है, यहाँ पे भी पेरेंट्स अनअफेक्टेड है और फिर जो है वो चीज़ें अफेक्ट हो रही है। तो सिंपल सा समझिए ये क्या है, ऑटोसोमल है, और ऑटोसोमल भी कौन सा है, रिसेसिव है। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा inheritance of condition like phenylketonuria as an autosomal. अगर वो मदर से, ठीक है, सन्स में या फादर से जो वो डॉटर में ऐसा कुछ जा रहा है तो वो सेक्स लिंक्ड होता है, पर ऐसा कुछ है ही नहीं, यहाँ पे ये सिंपल है, ऑटोसोमल है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 144 देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 144 के अंदर दिया गया which one of the following condition in human is correctly match with its chromosomal abnormality. यहाँ पे बताना है कि करेक्टली मैच कौन सा होगा। Erythroblastosis fetalis Y linked X linked होगा, डाउन सिंड्रोम 44 ऑटोसोम प्लस एस को, Klinefelter syndrome 44 autosome plus X X Y या फिर कलर ब्लाइंडनेस होगा। तो यहाँ पे हमें करेक्टली मैच बताना है। तो सिंपल सा समझिए, जो हमारा क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होता है उसमें अंदर क्या होता है, 44 प्लस एक्स एक्स वाई कंडीशन होती है, तो ये बिल्कुल सही है ना। तो हमारा आंसर आ जाएगा option C. Okay, next question number 145 देख लेते हैं। Both sickle cell anaemia and Huntington chorea are, sickle cell anaemia और हंटिंगटन कोरिया क्या है, वायरस रिलेटेड है, बैक्टीरिया है, कंजेनिटल है, पोल्यूटेंट है। तो सिकल सेल एनीमिया ना वायरस है, ना बैक्टीरिया, ना पोल्यूटेंट है, कौन सी कंजेनिटल है। तो आंसर आ जाएगा option C. Question number 146 है, if a colour blind women marries a normal vision man their son will be. अगर कलर ब्लाइंड मेल फीमेल है, एक्स एक्स सी है, अब वो नॉर्मल के साथ करती है तो उसके सभी जो सन्स हैं वो क्या होंगे, कलर ब्लाइंड होंगे। ऑल कलर ब्लाइंड सन पूछा है, सन पूछा है, ऑल कलर ब्लाइंड और normal, half one half colour blind one half normal, three fourth colour blind one fourth normal, तो सभी कलर ब्लाइंड होंगे। सन पूछा है ना, तो सभी के सभी क्या हो जाएंगे, कलर ब्लाइंड हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 47 है, cri du chat syndrome in human is caused by. जो क्राई डू चैट सिंड्रोम होता है ह्यूमन के अंदर वो कैसा होता है, trisomy of 21 chromosome, fertilization of an X X egg with a normal Y bearing, loss of half of the short arm of the chromosome 5, loss of half of the long arm of the chromosome 5। तो सिंपल है, क्राई डू चैट यहाँ पे क्रोमोसोम 5 के अंदर चेंज होता है तब होता है loss of half the short arm. अब देखिए क्रोमोसोम के अंदर एक शॉर्ट आर्म होती है और एक लॉन्ग आर्म होती है, पी आर्म जो होती है जिसको पेटाइट आर्म बोलते हैं, शॉर्ट आर्म बोलते हैं, अगर उसमें कुछ लॉस हो जाती है, उसमें से भी लॉस हो जाता है तो वहाँ पे क्राई डू चैट सिंड्रोम हमें देखने को मिलता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 148 है, sickle cell anaemia has not been eliminated from the African population because, ये अफ्रीकन पॉपुलेशन से एलिमिनेट नहीं हुई, क्यों नहीं हुई? It is controlled by dominant gene, it is controlled by recessive gene, it is an not a fatal disease, it provide immune against malaria. तो यहाँ पे एलिमिनेटेड अफ्रीकन पॉपुलेशन में क्यों नहीं हुई? सबसे पहले ये रिसेसिव जीन से होती है और सेकंड है प्रोवाइड इम्यूनिटी अगेंस्ट मलेरिया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ये इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है मलेरिया को, इसीलिए अफ्रीकन पॉपुलेशन से बिल्कुल भी एलिमिनेट नहीं हुई। वैसे कंट्रोल बाय रिसेसिव जीन ये भी बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है, बट मेन जो आंसर है वो ऑप्शन डी भी है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 149 है। यहाँ पे बोला गया a man and a women who do not show any apparent sign of a certain inherited disease. वहाँ पे अपरेंट कोई साइन नहीं है, मतलब वहाँ पे कोई फिनोटिपिकली ऐसा कुछ नहीं है, जीनोटिपिकली नहीं बताया। Have 7 children, 2 daughter, 5 son, 3 of the son suffer from the given disease but none of the daughter will affected. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, 3 जो सन्स है वो अफेक्टेड हो रहे हैं। Which of the following mode of inheritance do you suggest for this disease? Sex link dominant, sex link recessive, sex limited recessive या फिर ऑटोसोमल डोमिनेंट। तो सिंपल सा समझिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, सेक्स लिंक्ड रिसेसिव है, वो फिनोटाइप कोई करेक्टर नहीं दिखा रहे हैं बट वो जीनोटाइप लिख रही हैं, तो यहाँ पे इसीलिए हो रहा है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 150 है, a woman with 47 chromosome due to the 3 copies of the chromosome 21 is characteristics of. 21 chromosome की 3 कॉपी हो गई, क्या होगा? Super female, triploidy, Turner syndrome, Down syndrome. तो ये किसका एग्जाम्पल है? डाउन सिंड्रोम। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 151 है, haemophilia is more commonly seen in human males than in the human females because. Haemophilia जो वो ज़्यादातर ह्यूमन मेल्स के अंदर आता है as compare to human female, क्यों? ऑप्शन दिया गया a greater proportion of girls die in infancy, this disease due to the Y linked recessive mutation, this disease due to the X linked recessive mutation and this disease is due to the X linked dominant mutation. Simple है, हीमोफीलिया जो होता है वो क्या होता है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव म्यूटेशन की वजह से होता है, तो इसीलिए इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, इसीलिए ज़्यादातर ह्यूमन मेल्स के अंदर मिलता है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 152 है, which of the following is a not a heredity disease, cystic fibrosis, thalassaemia, haemophilia और क्रेटिनिज्म। तो ये जो फर्स्ट आपके 3 हैं, ये तीनों के तीनों क्या है, मेंडेलियन डिसऑर्डर है, कि हेरिडिटी डिजीज, बट क्रेटिनिज्म जो है वो हेरिडिटी डिजीज नहीं है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 153 है, a women with normal vision but whose father was a colour blind. तो वहाँ पे उसके फादर कलर ब्लाइंड थे बट वुमेन जो है वो नॉर्मल विजन है, इसका मतलब क्या है कि वो जो है वो कैरियर है। Marries a colour blind man, और ये जो है वो मैरी कर लेती है किसके साथ में, कलर ब्लाइंड मैन के साथ में। Suppose that the fourth child of this couple was a boy, this boy will be, तो इस बॉय ये क्या हो सकता है? सिंपल है, अगर बॉय है तो यहाँ पर क्या कंडीशन आ सकती है, X C Y and X Y, यानी यहाँ पे जो है वो टू में से वन जो है वो कलर ब्लाइंड होने की प्रोबेबिलिटी है। तो अब ऑप्शन देख लेते हैं। मे बी कलर ब्लाइंड और may be normal vision, must be colour blind, must have normal vision, will be partially colour blind since is heterozygous for both the colour blind mutation allele. तो यहाँ पे वो कोई जरूरी नहीं है कि हमेशा कलर ब्लाइंड हो, कलर ब्लाइंड हो। यहाँ पे हो सकता है कि वो कलर ब्लाइंड भी हो और हो सकता है कि वो नॉर्मल विजन हो, क्योंकि प्रोबेबिलिटी जो कलर ब्लाइंड की वो वन बाई टू है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 154, a male human is heterozygous for autosomal genes A and B. तो यहाँ पे हेट्रोजाइगस है, हेट्रोजाइगस का मतलब ये वाली कंडीशन है, capital A small A capital B small B, is also hemizygous for haemophilic gene S. और ये हीमोफिलिक के लिए जो है वो क्या है, हेमीजाइगस है। What proportion of this sperm will be able, और यहाँ पे हेमीजाइगस का मतलब है केवल एक स्पर्म पे एच है, और ये एच किस पे है, हीमोफिलिक किस पे होता है, एक्स क्रोमोसोम पे होता है। तो यहाँ पे पूछा गया what proportion of sperm will be A B H. तो यहाँ पे स्मॉल ए स्मॉल बी और एच जो है वो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो सकती है स्पर्म पे, one by eight, one by thirty two, one by sixteen या वन बाई फोर, तो वो प्रोबेबिलिटी हो सकती है one by eight. Question number one fifty fifth है, वन फिफ्टी फाइव है, a normal women whose father was colour blind is married to a normal man, the son would be. एक नॉर्मल वुमेन जिसके फादर कलर ब्लाइंड थे, मतलब ये जो वुमेन है वो क्या है, कैरियर है, तो सन जो हो सकते हैं वो फिफ्टी परसेंट कलर ब्लाइंड हो सकते हैं, seventy five percent, fifty percent, all normal, all colour blind. तो क्या आएगा आंसर हमारा ऑप्शन बी, फिफ्टी परसेंट जो वो कलर ब्लाइंड हो सकते हैं। नेक्स्ट है question number one fifty six, the recessive gene located on the X chromosome human are always. जो एक्स क्रोमोसोम पे अगर रिसेसिव जीन है तो क्या होगा, lethal, sub lethal, express in males और एक्सप्रेस इन फीमेल। सिंपल है, रिसेसिव जीन और एक्स क्रोमोसोम पे है तो वो क्या हो जाएगा, मेल्स में दिखाई देगा, क्योंकि एक्स वाई होता है और उसके अंदर अगर आएगा तो वो हमें दिखाई देगा एक्सप्रेस इन मेल्स। तो ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी सेवन है, pattern baldness, moustache, beard in human males are example of. तो ये सारे हेयर के हैं, चाहे वो बाल्डनेस हो, मस्टेज हो, बियर्ड हो, तो किसका एग्जाम्पल है, sex linked, sex limited, sex influence या फिर सेक्स डिटर्मिनेशन। तो मैंने बताया था इसको क्या बोलते हैं, सेक्स इन्फ्लुएंस ट्रेट बोलते हैं, जो कि ऑटोसोमल के अंदर आता है। आंसर आ जाएगा option C. Next question number हमारा वन फिफ्टी एट है, which one of the following conditions though harmful in it itself is also potential saviour from the mosquito borne infectious disease. वैसे तो ये कंडीशन जो वो हार्मफुल हो सकती है खुद के लिए, बट ये एक मॉस्किटो की इन्फेक्टियस डिजीज़ है, उसमें वो सेवियर भी हो सकती है, इससे बचा सकती है। कौन सी डिजीज़ है, thalassaemia, sickle cell anaemia, pernicious anaemia या फिर ल्यूकेमिया। तो ये है sickle cell anaemia. Okay, next हमारा क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं वन फिफ्टी नाइन। वन फिफ्टी नाइन के अंदर बोला गया है Down syndrome is caused by an extra copy of the chromosome number 21. What percentage of a offspring produced by an affected mother and a normal father would be affected by this order? यानी जो मदर है वो डाउन सिंड्रोम अफेक्टेड है और फादर जो वो बिल्कुल नॉर्मल है, तो यहाँ पे जो नेक्स्ट चिल्ड्रन है, ऑफस्प्रिंग है, उसमें कितना परसेंट चांसेस है, हंड्रेड परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट या फिर फिफ्टी परसेंट या फिर हमारा ट्वेंटी फाइव परसेंट।
तो सिंपल है, प्रोबेबिलिटी कितनी है, 50% की प्रोबेबिलिटी है कि डाउन सिंड्रोम हो सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 160, Christmas disease is another name of. Christmas disease किसको बोला जाता है, हीमोफीलिया बी को, हेपेटाइटिस बी, डाउन सिंड्रोम या फिर स्लीपिंग सिकनेस। तो हीमोफीलिया को जो वो क्रिसमस डिजीज भी बोला जाता है। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 161 है, a disease man marries a normal women. एक डिजीज मैन है जो कि नॉर्मल वुमेन से शादी करता है। They get 3 daughters and 5 son, all the daughters were disease and son were normal, the gene of this disease in. यानी यहाँ पर जो मेन है उसके पास डिजीज़ है और जो वुमेन है वो बिल्कुल नॉर्मल है, तो सभी की सभी जो डॉटर है वो अफेक्ट हो रही है और सन सभी के सभी नॉर्मल हो रहे हैं। तो डिजीज़ कौन सी लिंक्ड हो सकती है, सेक्स लिंक डोमिनेट हो सकती है, sex link recessive, sex limited या फिर ऑटोसोमल। अगर फादर से ऑल डॉटर, क्योंकि ऑल डॉटर के पास क्या हो रहा है, केवल फादर से एक ही एक्स क्रोमोसोम जा रहा है और मदर जो वो बिल्कुल नॉर्मल है, तो ये कंडीशन भी आ रही है, मान लो एक्स और ये एक्स वाई मतलब अफेक्टेड है, तो यहाँ पर फिर भी जो वो सभी की सभी डॉटर जो अफेक्ट हो रही है, इसका मतलब क्या है कि ये सेक्स लिंक्ड डोमिनेट है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 162 है, which of the following is a correct match. हमें करेक्ट मैच बताना है। Down syndrome 21, sickle cell anaemia X chromosome, haemophilia Y chromosome, Parkinson X and Y chromosome. Down syndrome 21 chromosome पे अफेक्ट होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 163 है, sickle cell anaemia is induced to. Sickle cell anaemia कब होता है? Change of amino acid in alpha beta chain, change of amino acid in beta chain of haemoglobin, change of amino acid in both alpha and beta chain, change in amino acid in either alpha और बीटा चेन। तो सिकल सेल एनीमिया के अंदर जो बीटा चेन होती है हीमोग्लोबिन की वो अफेक्ट होती है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन नंबर 164 है, Mongolian idiocy due to the trisomy in twenty first chromosome is called. जो ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम की ट्राइसोमी उसमें कौन सा होता है, डाउन सिंड्रोम, टर्नर, क्लिनफेल्टर या फिर ट्रिपल एक्स सिंड्रोम, तो वो डाउन सिंड्रोम होता है। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 165 है, in Drosophila the X X Y condition leads to a femaleness, whereas in human being the same condition lead to Klinefelter syndrome in males, it proves. यहाँ पे बोला गया कि अगर X X Y condition Drosophila के अंदर आती है तो वहाँ पे फीमेल करेक्टर आते हैं, बट अगर वही ह्यूमन के अंदर आती है तो वहाँ पे क्लिनफेल्टर सिंड्रोम आ जाता है मेल के अंदर। ये क्यों हो रहा है? In human Y chromosome is active in sex determination, Y chromosome is active in sex determination in both human and Drosophila. In Drosophila Y chromosome decide the femaleness and Y chromosome of man have the gene for syndrome. तो सिंपल है, यहाँ पर और क्या रहा है, ह्यूमन के अंदर जो वाई क्रोमोसोम है वो एक्टिव होता है सेक्स डिटरमाइन के लिए, बट वो जो ड्रोसोफिला के अंदर नहीं होता है, तो इसीलिए आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 166 है, a marriage between normal vision man and a colour blind women will produce offspring. तो ये कलर ब्लाइंड वुमेन है और नॉर्मल जो है वो क्या है, मेन है। तो अब यहाँ पे क्या हो सकता है, सिंपल है, colour blind son and 50% carrier daughter. तो देखिए सन जितने भी आएंगे वो 100% कलर ब्लाइंड होंगे। 50% colour blind sons and 50% carrier daughter, normal man and carrier daughter, colour blind sons and carrier daughter. तो सिंपल है, हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट जो होंगे वो क्या होंगे हमारे पास, कलर ब्लाइंड सन होंगे, बट जो कैरियर जितनी भी डॉटर आएगी वो भी सभी क्या होगी, कैरियर होगी। तो यहाँ पर सिंपल आ जाएगा कलर ब्लाइंड सन्स होगी और कैरियर डॉटर होगी सभी की सभी, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 167 देख लेते हैं। Haemophilic man marries a normal women their offspring will be. एक हीमोफिलिक मैन है, मैन को क्या हो गया, हीमोफीलिया हो गया, तो एक्स एच वाई, और वो एक नॉर्मल वुमेन से वेरी करता है, तो ऑफस्प्रिंग क्या हो सकते हैं, all haemophilic, all boys haemophilic, all girls haemophilic या फिर ऑल नॉर्मल। तो सिंपल देखिए, अगर ये कंडीशन आती है एक्स एक्स की, ओके, तो यहाँ पर हो गया क्या, एक्स एच, ओके, और एक्स, एक्स एच और एक्स, तो यहाँ पर हो क्या रहा है, जो ऑल सभी नॉर्मल होंगे क्योंकि हीमोफिलिक नहीं होंगे। हीमोफिलिक क्यों, क्योंकि जो गर्ल्स जितनी भी है वो कैरियर हो सकती है बट हीमोफिलिक नहीं हो सकती है, तो ऑल नॉर्मल भी नहीं हो सकते क्योंकि कैरियर होंगे। ओके, तो यहाँ पर सिंपल आ जाएगा आंसर ऑप्शन डी ही। ओके, तो हमारा क्या आएगा, नॉर्मल आएगा, ऑल हीमोफिलिक नहीं हो सकते, सॉरी हीमोफिलिक नहीं हो सकते क्योंकि कैरियर होंगे, बॉयज़ हीमोफिलिक नहीं हो सकते, ओके, और गर्ल्स जो है वो हीमोफिलिक नहीं होगी, वो कैरियर होगी, तो नॉर्मल आएगा वैसे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 168 है। यहाँ पे बोला गया है कि a women with two genes for haemophilia, उसके पास दो जीन है हीमोफीलिया के लिए, on one gene for colour blind, और एक जीन है कलर ब्लाइंड के on one of the X chromosome. अब ये इंपॉर्टेंट है, एक ही एक्स क्रोमोसोम पे अगर हीमोफीलिया के दोनों जीन है तो भी कोई बड़ी बात नहीं है, और कलर ब्लाइंड के लिए एक है, तो यानी वो कैरियर है। Marries a normal man, how will the progeny is, तो यहाँ पर वो बिल्कुल नॉर्मल मैरी करती है, तो सिंपल समझ लीजिए कि जो ये वुमेन है वो कैरियर है दोनों के लिए, हीमोफीलिया और कलर ब्लाइंड के लिए। तो अब यहाँ पे ऑप्शन दिए गए 50% haemophilic colour blind sons and 50% normal son, 50% haemophilic daughter carrier and 50% colour blind daughter, all son and daughter haemophilic colour blind and haemophilic and colour blind daughter. तो सिंपल सा समझिए कि वहाँ पर जो क्या है, मदर जो है वो कैरियर है, मदर क्या है, कैरियर है, तो सिंपल है यहाँ पे जो डॉटर होगी वो कैरियर होगी और जो 50% सन्स हैं वो हीमोफिलिक और कलर ब्लाइंड होंगे। तो यहाँ पे सिंपल सा हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, क्योंकि 50% जो डॉटर है वो कैरियर होंगी और 50% जो कलर ब्लाइंड है, ओके, डॉटर है वो भी हीमोफिलिक के लिए भी कलर ब्लाइंड के लिए जो है वो क्या होगी आपकी, कैरियर होगी। ओके, यहाँ पे ये बोला गया है कि 50% कलर ब्लाइंड सन्स, यहाँ पे बोला गया कि 50% हीमोफिलिक कलर ब्लाइंड सन होंगे, 50% नॉर्मल सन होंगे। बट यहाँ पर ये देखिए 50% हीमोफिलिक डॉटर है, तो 50% हीमोफिलिक डॉटर होंगी, ओके, कैरियर, और 50% ही कलर ब्लाइंड डॉटर होगी कैरियर, तो दोनों ही 50% 50% कैरियर होगी, तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 169 है, mental retardation in man associated with the sex chromosomal abnormality is due to moderate increase in Y complement, large increase in Y complement, reduction in X complement, increase in X complement. तो एक्स क्रोमोसोम अगर ज़्यादा आ रहा है यहाँ पे मेंटल रिटार्डेशन में जो होता है वो होता है, तो आंसर आ जाएगा क्यों, क्योंकि एक्स एक्स वाई, तो एक्स इंक्रीज हो रहा है ना, तो सिंपल है आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 170 है, albinism is known to be due to then autosomal recessive mutation. Autosomal recessive में हो सकता है। The first child of a couple with normal skin pigmentation was in albino.
तो यहाँ पे बोला कि जो पहला चाइल्ड है वो क्या हुआ है, एल्बिनो हुआ है। What is the probability of the second child will be also be. तो एल्बिनो होने के चांसेस यहाँ पे सिंपल है कि जो आपके दोनों के दोनों कैरियर होने चाहिए। तो अगर एल्बिनो हो रहा है, ओके, एल्बिनो अगर हो रहा है तो वहाँ पे क्या आएगा, यही जो आपका मोनो हाइब्रिड के अंदर क्रॉस आ रहा है, capital A capital A capital A small A capital A small A small A small A, तो प्योर रिसेसिव ऑटोसोमल रिसेसिव है ना ये। तो कब होगा एल्बिनो, जब प्योर रिसेसिव आ जाएगा। तो वो क्या आ रहा है, फोर में से वन आ रहा है, यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट आ रहा है, तो आंसर आ जाएगा option D. Question number one seventy one है, a person with the sex chromosome X X Y suffer from gynedomorphism, Klinefelter, Down syndrome, Turner syndrome. तो सिंपल है, ये किससे है, टर्नर सिंड्रोम है, तो सॉरी क्लिनफेल्टर सिंड्रोम है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है question number one seventy two, in which of the following disease the man has an extra X chromosome. किसके अंदर, मैन के अंदर एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम हो सकता है, Klinefelter, Klinefelter, Down syndrome, haemophilia. बहुत ही आसानी से आंसर आ जाएगा, क्लिनफेल्टर सिंड्रोम के अंदर ऑप्शन आ जाएगा बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर वन सेवेंटी थ्री है, a person whose father is a colour blind. एक पर्सन है जिसके फादर कलर ब्लाइंड थे, तो सिंपल है, ये जो मैन है ये तो बिल्कुल नॉर्मल है। Marries a lady whose mother is daughter of a colour blind man. अब यहाँ पे समझना ध्यान से, जो लेडी है उसकी माँ जो है वो डॉटर थी किसकी, उसके फादर जो थे वो कलर ब्लाइंड थे, यानी जो ये मदर है उसके जो ग्रैंड फादर थे वो क्या थे, कलर ब्लाइंड थे। तो मदर जो है वो कैरियर हो सकती है, एक्स सी या फिर एक्स एक्स, इन दोनों में से एक कंडीशन हो सकती है। तो यानी ये जो डॉटर होगी ये भी या तो कैरियर हो सकती है या ये नॉर्मल हो सकती है, दोनों में से एक कंडीशन होगी। तो यहाँ पे ऑप्शन देख लेते हैं, ऑल सेल कलर ब्लाइंड, तो ये तो कभी होगा भी नहीं, क्यों, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगी, जो वुमेन है वो कैरियर होगी ज़्यादा से ज़्यादा, तो ये तो नहीं। Some son normal, some son colour blind, all colour blind, colour blind सभी नहीं होगी, ज़्यादा से ज़्यादा जो मदर है वो कलर ब्लाइंड हो सकती है। ऑल डॉटर नॉर्मल, जी हाँ डॉटर नॉर्मल हो सकती है क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा वो कैरियर होगी तो भी। बट हमसे यहाँ पे ये भी पूछा गया, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हमारा बनता है वो बी और डी दोनों बनता है। यहाँ पे डॉटर जो है वो नॉर्मल भी हो सकती है और सम सन जो है वो नॉर्मल भी हो सकते हैं और कलर ब्लाइंड भी हो सकते हैं, क्योंकि जो वुमेन है वो कैरियर भी हो सकती है, बट ज़्यादातर जो है वो ऑल डॉटर नॉर्मल ही होगी, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर। तो आंसर अगर हमें लगाना हो तो ऑप्शन डी लगाएंगे, बट यहाँ पर बी वाला भी सही हो सकता है, ओके, क्योंकि ज़्यादा डिटेल नहीं दी गई है ना, क्योंकि कैरियर भी हो सकती है और नॉर्मल भी हो सकती है, इसलिए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर वन सेवेंटी फोर है, ए जेनेटिकली डिजीज फादर, जो फादर है वो जेनेटिकली डिजीज है, marriage with a normal female and give birth to three carrier girls and five normal son, it may which type of genetic disease. तो जो गर्ल्स है वो केवल कैरियर हुई है और सन सभी के सभी नॉर्मल है। Sex influence, blood group, sex link disease, sex recessive disease. तो सिंपल है, सेक्स क्या आ जाएगा, सेक्स लिंक डिजीज आ जाएगा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर वन सेवेंटी फाइव है, an abnormal human male phenotypic involve in extra X chromosome excess is a cause of Edward Klinefelter, Anderson, Down syndrome. कितनी बार आएगा ये हमारे पास पता नहीं, बट ये क्लिनफेल्टर सिंड्रोम आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर वन सेवेंटी सिक्स है, the gene which remain confined to differential region of Y chromosome are. जो वाई क्रोमोसोम के ऊपर अगर अलग अलग जीन्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं, autosomal, holandric, completely completely sex linked gene या फिर म्यूटेशन। तो सेक्स लिंक्ड हम बोलते हैं जहाँ पे एक्स लिंक्ड होता है, और जो वाई लिंक्ड होता है उसको बोला जाता है होलैंड्रिक। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 177 है, albinism is a congenital disorder resulting from the lack of which enzyme, tyrosinase, xanthine oxidase, catalase या फ्रक्टोकाइनेज। ये टायरोसिनेज की वजह से होता है एल्बिनिज्म, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 178, the colour blindness is more likely to occur in male than in the female. पहले हीमोफिलिक के लिए पूछा था, अब कलर ब्लाइंड के लिए पूछा है। The Y chromosome of male have the genes for the distinguished colors. The gene for character are located on the sex chromosome. The trait is dominant male and recessive in female. None of them. Simple है, सेक्स क्रोमोसोम को भी हम एक्स करते हैं तो जो जीन्स होते हैं वो एक्स क्रोमोसोम पे होते हैं, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 179 है, बोथ नॉर्मल पेरेंट, जो पेरेंट है वो बिल्कुल नॉर्मल है, chances of the male child become colour blind. अगर मेल चाइल्ड कलर ब्लाइंड कब हो सकता है? न-, कभी भी नहीं हो सकता। Possibly only one, only when all the four grandparents have normal vision, possibly only when father mother was colour blind, possibly only when mother's father was colour blind. तो सिंपल समझिए, अगर मदर के फादर कलर ब्लाइंड है तो जो मदर होगी वो कैरियर हो जाएगी, और कैरियर हो जाएगी तो यहाँ पे क्या हो सकता है कि वो जो मेल चिल्ड्रन है वो क्या हो सकता है, कलर ब्लाइंड हो सकता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 180 है, of a normal couple half the son are haemophilic while half the daughter are carrier, the genes are located on X chromosome of father, Y chromosome of father, one X chromosome of the father, one X chromosome of the father. Simple समझिए, यहाँ पे बोला गया कि half the sons are haemophilic, तो अगर जो फादर है, फादर से तो केवल जो है वो वाई क्रोमोसोम मिलेगा ना सन्स को, तो फादर वाला तो कोई रोल ही नहीं रहा। अब यहाँ पर क्या होगा, अब सभी के सभी सन्स तो नहीं हुए, हाफ हुए हैं, तो इसका मतलब क्या है, मदर जो वो केवल एक ही क्रोमोसोम पे, तो वन एक्स क्रोमोसोम द मदर आएगा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 181 है, a colour blind mother and a normal father would have. Colour blind mother है एक्स सी एक्स सी, और ये जो फादर है वो बिल्कुल नॉर्मल है X Y. Colour blind son normal carrier daughter, colour blind son daughter, all colour blind all normal. तो सन्स जो होंगे वो सभी के सभी कलर ब्लाइंड होंगे, और जो डॉटर वो कैरियर भी हो सकती है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 182 देख लेते हैं, Down syndrome is due to. Down syndrome किस वजह से होता है? Crossing over, linkage, sex linked inherit, non disjunction. तो नॉन डिसजंक्शन ऑफ क्रोमोसोम की वजह से होता है डाउन सिंड्रोम, आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 183 है, in human being 45 chromosome single X या फिर एक्स ओ एबनॉर्मेलिटी कोज। 45 और एक्स ओ एबनॉर्मेलिटी में क्या होता है? डाउन सिंड्रोम, क्लिनफेल्टर, टर्नर या फिर एडवो, तो टर्नर सिंड्रोम होता है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 184 है, a colour blind girl is rare because she will be born only. Colour blind जो गर्ल होती है वो रेयर होती है, कब बोर्न हो सकती है? Mother and maternal grandfather were colour blind, और father and maternal grandfather were colour blind, या फिर यहाँ पर her mother is colour blind and father has a normal vision, her parents have normal vision but grandparents have colour blind. तो सिंपल समझिए, यहाँ पर जो गर्ल है वो कलर ब्लाइंड कब हो सकती है?
ध्यान से समझिए, अगर उसके फादर जो है वो कलर ब्लाइंड है और उसके मैटरनल ग्रैंड फादर जो है, जो मदर के ग्रैंड फादर हैं वो कलर ब्लाइंड है, तो मदर जो वो कैरियर हो सकती है और फादर कलर ब्लाइंड होंगे तो वो हो सकती है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 185 है, in Down syndrome of a male child the sex complement. Male child है, डाउन सिंड्रोम तो ऑटोसोम होता है और मेल है तो मेल क्या होता है, एक्स वाई होता है, तो X O X Y X X X X Y, तो सिंपल है ना, हमसे तो डाउन सिंड्रोम पूछा गया, तो यहाँ पे एक्स वाई मेल जोन नर जोन जनरली जो वो मेल के बारे में पूछ रहे हैं तो मेल जो है एक्स वाई होगा। 186 है, haemophilia is more common in male because it is a, haemophilia जो ज़्यादातर मेल्स के अंदर होती है, क्यों? Recessive character carried by Y, dominant character carried by Y, dominant trait carried by X, recessive trait by Y. तो हीमोफीलिया जो रिसेसिव होती है और एक्स लिंक्ड होती है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 187 है, which one is a hereditary disease. Hereditary disease कौन सी है? कैटरेक्ट, लेप्रोसी, ब्लाइंडनेस या फिर फिनाइल केटोन्यूरिया। फिनाइल केटोन्यूरिया क्या है? हेरिडिटरी डिजीज है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 188 है, बिल्कुल last, both husband and wife have normal vision. Husband और वाइफ दोनों नॉर्मल विजन है, तो their father were colour blind, तो उनके फादर जो थे वो कलर ब्लाइंड थे, तो अगर मेन के फादर कलर ब्लाइंड थे उसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वहाँ पे तो उसको वाई क्रोमोसोम मिलना है, बट अगर मदर के कलर ब्लाइंड थे तो मदर जो वो कैरियर हो जाएगी। The probability of their daughter will be colour blind, daughter colour blind होने के चांसेस बिल्कुल जीरो हो जाएंगे, तो zero percent, twenty five percent, fifty percent, seventy five percent तो वो हो जाएंगे जीरो परसेंट। तो ये सब कुछ था वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।